हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने channel the learner channel story में। गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी के जीवन परिचय के बारे में। गाइस, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी का जीवन परिचय काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। तो गाइस, आइए देखते हैं पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी के जीवन परिचय। गाइस, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी का जन्म सन अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में छत्तीसगढ़ क्षेत्र के अंतर्गत खैरागढ़ नामक स्थान पर हुआ था। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी का जन्म सन अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में छत्तीसगढ़ क्षेत्र के अंतर्गत खैरागढ़ नामक स्थान पर हुआ था। इनके पिता का नाम उमराव बख्शी और पितामह यानी इनके दादाजी, पितामह यानी दादाजी, इनके दादाजी का नाम पुन्नालाल बख्शी था। गाइस, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी के पिता का नाम उमराव बख्शी और पितामह यानी दादाजी का नाम पुन्नालाल बख्शी था। इन दोनों का साहित्य से विशेष लगाव था। गाइस, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी के पिता अर्थात उमराव बख्शी और पितामह अर्थात पुन्नालाल बख्शी दोनों का साहित्य से विशेष लगाव था, अर्थात ये साहित्य से बहुत प्रेम रखते थे। इनकी माता इनकी माता के हृदय में भी साहित्य के लिए बहुत अनुराग था। गाइस, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी की माता भी साहित्य से बहुत प्रेम रखती थी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि इनके पिताजी भी साहित्य से प्रेम रखते थे, इनकी माताजी भी साहित्य से प्रेम रखती थी और इनके दादाजी भी साहित्य से प्रेम रखते थे। तो गाइस, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बख्शी जी का जन्म एक साहित्यिक परिवार में हुआ था और साहित्यिक परिवेश में ही उनका पालन पोषण, शिक्षा दीक्षा भी हुई थी। बीए की परीक्षा उत्तीर्ण करने के पश्चात बीए की परीक्षा उत्तीर्ण करने के पश्चात बख्शी जी ने साहित्यिक सेवा को अपना लक्ष्य बनाया। गाइस, बीए की परीक्षा जब उन्होंने पास कर ली तो उन्होंने साहित्य में ही कुछ अच्छा करने का सोचा। वे कविताएं और कहानियाँ लिखने लगे। गाइस, जब पुन्ना पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी बीए की परीक्षा उत्तीर्ण कर लिए तो उन्होंने साहित्य में कुछ अलग करने का सोचा और वो कविताएं और कहानियाँ लिखने लगे।
प्रारंभ में उनकी कहानियाँ और कविताएँ हितकारिणी में प्रकाशित हुआ करती थी। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी जो कविताएँ और कहानियाँ लिखते थे, प्रारंभ में वे कहानियाँ और कविताएँ हितकारिणी में प्रकाशित हुआ करती थी। इसके बाद पश्चात दूसरे पत्रों में भी प्रकाशित होने लगी। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी जो कविताएँ और कहानियाँ लिखा करते थे, वे हितकारिणी में प्रकाशित हुआ करती थी और बाद में दूसरे पत्रों में भी प्रकाशित होने लगी। द्विवेदी जी के संपर्क में आने पर उनकी रचनाएँ सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित होने लगी। गाइस, जब पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी द्विवेदी जी के संपर्क में आ गए तो उनकी रचनाएँ अर्थात उनकी कहानियाँ और कविताएँ सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित होने लगी। द्विवेदी जी बख्शी जी की रचनाओं और योग्यताओं से अधिक प्रभावित हुए। परिणाम स्वरूप उनके हृदय पर बख्शी जी का अधिकार सा स्थापित हो गया। जब पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी द्विवेदी जी के संपर्क में आए तो उनकी रचनाएँ और कहानियाँ इतनी अच्छी थी कि वो द्विवेदी जी को बहुत अच्छी लगी और उसके परिणाम यह हुआ कि वो बख्शी जी द्विवेदी जी के बहुत अच्छे दोस्त बन गए और उनके हृदय में बख्शी जी ने एक अलग स्थान स्थापित कर लिया। इस अधिकार का परिणाम यह हुआ कि इस अधिकार का परिणाम यह हुआ कि द्विवेदी जी जब सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य छोड़ने लगे, तब उन्होंने बख्शी जी के हाथों में उसकी बागडोर सौंप दी। गाइस, जब द्विवेदी जी सरस्वती पत्रिका का संपादन छोड़ने लगे तो उन्होंने क्या किया, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी के हाथों में सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य दे दिया। बख्शी जी ने कई वर्षों तक सरस्वती पत्रिका का संपादन बड़ी कुशलता के साथ किया। सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य छोड़ने के पश्चात वे खैरागढ़ चले गए और वहां शिक्षण कार्य किया। गाइस, द्विवेदी जी ने जो कार्यभार सौंपा था पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी को, उस कार्यभार को पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी कई वर्षों तक बहुत बड़ी कुशलता के साथ किए और जब उनका एज ज़्यादा हो गया था तो वो सरस्वती पत्रिका का संपादन का कार्यभार छोड़ दिए और वो अपने गांव खैरागढ़ चले गए और वहां पर शिक्षण कार्य आरंभ कर दिया।
अनेक वर्षों तक शिक्षण कार्य करने के पश्चात उन्होंने अवकाश ग्रहण कर लिया। कई वर्षों तक गाइस पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी शिक्षण का कार्य करने लगे और उनकी एज थी वो और बढ़ने लगी थी। परिणाम स्वरूप उनका निधन 1971 ईस्वी में 1971 ईस्वी में 77 वर्ष की आयु में हो गया था। गाइस पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी का निधन हो गया था 1971 में और वो 77 वर्ष की आयु के हो गए थे। तो गाइस ये था पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी का जीवन परिचय। अब गाइस आइए देखते हैं कि इनकी प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं। गाइस पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी की प्रमुख रचनाएं कई सारी हैं, लेकिन एग्जाम में केवल तीन या चार पूछा जाता है लिखने को। तो गाइस पहला रचना है उनका बिखरे पन्ने, दूसरा है पंचपात्र, तीसरा है झलमला और चौथा है हिंदी साहित्य विमर्श। तो गाइस ये थी इम्पोर्टेंट रचनाएं पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी की। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, इसको शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि मैं ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके एग्ज़ाम के लिए लाता रहूं। और गाइस इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, ताकि जो बच्चा Class 10th में हिंदी का पेपर देने जा रहा हो उसको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल, काफ़ी हेल्प इस वीडियो के माध्यम से उसको मिल सके। Thanks for watching this video.